नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Studyias की एक और नई वीडियो में। और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं Swachhata Start-up Challenge के बारे में। दोस्तों, एक काफ़ी एक नया और एक इनोवेटिव स्टेप है जो कि यहाँ पे लिया जा रहा है हमारी गवर्नमेंट के द्वारा, और जो हमारी Ministry of Housing and Urban Affair है उन्होंने यहाँ पे आप कह सकते हैं इसको लॉन्च करा है। अपनी आज की वीडियो में हम लोग ये देखने वाले हैं कि आखिर Swachhata Start-up Challenge कैसे काम करने वाला है, क्या बातें हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए। Swachhata Start-up Challenge आप कह सकते हैं यहाँ पे Swachh Bharat Mission-Urban 2.0 के अंदर आता है। ओके, सारी बातें हम लोग अपनी आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे ए टू जेड। जो भी आपके यहाँ पे डाउट वगैरह अगर रहते हैं या फिर आपके पास कोई सजेशन है तो वो आप हमसे बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। ओके, चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे। लेकिन उससे पहले बता दूं कि Unacademy आप सभी के लिए लेके आया है UPSC CSE Combat PYQ special. पिछले 20 साल के जो क्वेश्चन हैं, ओके, वो आप लोग को देखने मिलने वाले हैं। ये होगा 30 जनवरी को सुबह 11 बजे। काफ़ी आसानी से आप यहाँ पे एनरोल कर सकते हैं। आपको क्या करना है, नीचे दिए हुए जो लिंक है उस पर जाना है और एनरोल करते वक्त जो हमारा कोड है Studyias उसे यूज़ करना है। बहुत आसानी से आप लोग इसमें एनरोल हो जाएंगे और एक काफ़ी अच्छी आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। देखिए दोस्तों, इस बार Unacademy की बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही थी। काफ़ी सारे जो टॉपर्स हैं वो Unacademy की तरफ से हमें देखने को मिलते हैं और इन सभी बच्चों ने जो अपनी प्रिपरेशन थी ये Unacademy के साथ करी थी। जो बैचेज Unacademy के चलते रहते हैं वहीं पे इन्होंने एनरोल करा था और जो भी डाउट्स वगैरह हैं इन्हें क्लियर करते हुए ये आज इस मुकाम पे पहुँचे हैं। तो जो बच्चे चाहते हैं कि अगली बार उनकी तस्वीरें यहाँ पे हों वो अभी जाइए Unacademy पर तैयारी कीजिए। जो टेस्ट वगैरह हैं इन्हें देते रहिए। फ्री में भी बहुत कुछ अवेलेबल है आप लोग के लिए। बस आप लोगों को क्या करना है कि एक बार ऐप या फिर वेबसाइट इन पे जाना है और अपने आप की जो प्रिपरेशन है उसको स्टार्ट कर देना है। चलिए अब डिस्कस करते हैं हम लोग Swachhata Start-up Challenge के बारे में। जैसा कि मैंने आपको बताया कि Ministry of Housing and Urban Affair ने इसको स्टार्ट करा है, पर partnership के साथ। किसके साथ partnership करी है? DPIIT, Department of Promotion of Industry and Internal Trade, और आपकी AFD, Agence Française de Développement. Okay, आगे बताता हूँ क्या है ये Swachhata Start-up Challenge जो है ये आपका Swachh Bharat Mission-Urban 2.0 के अंदर आता है और इसी के तहत इसे लॉन्च भी करा गया है। अब ये स्वच्छ भारत मिशन क्या है, अर्बन 2.0 क्या है, इसके बारे में बता दूं तो देखिए दोस्तों, इसको लॉन्च करा गया था फर्स्ट अक्टूबर 2021 के अंदर और इसका जो विज़न था, मतलब कि किस बेसिस पे इसे लॉन्च करा गया था, वो इसीलिए करा गया था कि अगले पाँच साल के अंदर हमें गार्बेज फ्री सिटीज़ को बनाना है।
पूरी तरीके से जो इसका फोकस है वो यही है कि हम लोग किस तरीके से गार्बेज को कम कर सकें या फिर उनका सही यूज़ कर पाएँ, रिडक्शन कर सकें हम लोग सिंगल यूज़ प्लास्टिक को, एयर पॉल्यूशन को कम कर सकें और जो हमारा वेस्ट है जो यहाँ पे हमें कंस्ट्रक्शन के थ्रू मिलता है उसको कैसे मैनेज करना है, क्योंकि वो एक बहुत बड़ा जो आप कह सकते हैं कारण रहता है। हमारे पास जो सिटीज़ हैं वहाँ पे जो कचरा वकड़ा फैला रहता है उसका बहुत बड़ा ये भी कारण है कि हमारे पास चीज़ों को मैनेज करने के लिए कोई एक इफ़ेक्टिव मेथड नहीं है और अगर है तो उस पर लोग काम नहीं करते। जो भी यहाँ पे ऐसी एक्टिविटी है जो कि आप कह सकते हैं डंप साइट्स पे होती हैं, सही नहीं है, जिनकी वजह से डंप साइट भी ख़राब हो रही हैं, तो उनको कैसे हम लोग कम कर सकते हैं ये भी देखा जाएगा। इस मिशन के अंदर जो वेस्ट वाटर है उसको कैसे हम लोग ट्रीट कर सकते हैं सही तरीके से कि वो बेकार में नाली में जाके गंदा होने से अच्छा है कि उसका दोबारा से हम लोग यूज़ करके जो भी हमारे छोटे मोटे काम है, जैसे कि अगर हमें गाड़ी धोनी है तो क्यों ना जिस पानी से हम लोग नहाए हैं उसी से गाड़ी धो लें, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि गाड़ी को ज़रूरी है कि आरओ का पानी ला के दो। ओके, वो काम हम कर सकते हैं। फ्लश वगैरह में हम लोग अपना जो वाटर, जो हमारा गंदा पानी है उसको भी यूज़ कर सकते हैं, कपड़े धोने वाला पानी। ऐसे जो नए नए यहाँ पे आप कह सकते हैं इनोवेटिव तरीके हैं, इन पे गवर्नमेंट काम करती रही है। ऐसा नहीं कि इस पे काम नहीं कर रही है, कर रही है पर छोटे पैमाने पे कर रही है। और इस मिशन के अंदर यही था कि उन कामों को जो हो रहे हैं उनको काफ़ी बड़े हम लोग कह सकते हैं पैमाने पे, एरिया पे यूज़ कर सकें और सही तरीके से जो वेस्ट वाटर है उसको हम लोग ट्रीट कर पाएँ। अभी देखिए इसके बारे में बताऊं, आखिर स्वच्छता जो Start-up Challenge है ये क्या है। बेसिकली इसको इसलिए लॉन्च करा गया कि जितने यहाँ पे नए नए स्टार्टअप हमें देखने को मिलते हैं, अभी पिछले साल बहुत सारे स्टार्टअप जो थे वो देखने को मिले हैं। लोगों के पास इंटरनेट का एक्सेस आ चुका है, लोग अब पढ़ाई घर पे बैठ के भी कर रहे हैं और जो स्टार्टअप वाला जो माइंडसेट है वो इंडिया में अब डेवलप होता हुआ देखने को मिलता है। तो दोस्तों जो नए नए स्टार्टअप आ रहे हैं उनमें किस तरीके से गवर्नमेंट अपना थोड़ा सपोर्ट करके वहाँ पे जो स्टार्टअप आए हैं उन्हें जो वेस्ट मैनेजमेंट सेक्टर है वहाँ पे क्यों ना मोड़ दिया जाए, इन चीज़ों को इस चैलेंज के अंदर देखा जाएगा। बेसिकली चार जो एरियाज हैं उन पर फोकस किया जाएगा। पहला है आपका सोशल इंक्लूजन, जीरो डंप हो गया जो कि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट पे है, प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट हो गया और transparency through digital enability. Okay, इन चार जो एरियाज हैं इन पे इस चैलेंज को लगाया गया है और इन आप कह सकते हैं चैलेंज के अंदर ये चार प्रॉब्लम है और इनके ही सॉल्यूशन ढूंढने हैं। ये प्रमोट करेंगे कि हम लोग कैसे यहाँ पे अनेबल कर सकते हैं ऐसे एंटरप्राइज को जो कि आप कह सकते हैं स्वच्छता भारत स्टार्टअप मिशन के अंदर आएँ और वहाँ पे जो भी इनका आप कह सकते हैं इनोवेटिव तरीका है उसको लेके आ सकें। जैसा कि मैंने आपको बताया कि AFDB French development agency भी इसके साथ है, वो यहाँ पे इनको सीड फंडिंग देगी, मतलब कि जो स्टार्टिंग का कुछ पैसा होता है ना वो, जिसको बताया गया है 25 लाख रुपए तक का, और एक ईयर तक का यहाँ पे कस्टमाइज्ड सपोर्ट भी दिया जाएगा जो कि आप कह सकते हैं 10 ही स्टार्टअप को दिया जाएगा जिन्हें ये चैलेंज जो है जीता होगा उनको। ओके, और काफ़ी एक अच्छी यहाँ पे शुरुआत है कि हम लोग जैसा कि हमारा यहाँ पे चल रहा था कि आत्मनिर्भर भारत बने, उसके लिए ऐसी चीज़ों की बहुत आवश्यकता है। मेक इन इंडिया पे काम कर पाएंगे हम लोग इसकी मदद से।
अभी क्या होता है, अगर गवर्नमेंट सपोर्ट करती है ना तो इससे जो स्टार्टअप वगैरह होते हैं इनको काफ़ी आप कह सकते हैं रिस्क फ्री होने के लिए भी बहुत मदद मिलती है। अगर गवर्नमेंट किसी स्टार्टअप को सपोर्ट करेगी तो वो थोड़ा और रिस्क लेना चाहेंगे। इससे क्या होगा कि वो लोग और फ्रीडम के साथ काम कर पाएंगे, और फ्रीडम के साथ काम कर पाएंगे इसका मतलब कि वो और अच्छे तरीके से काम कर पाएंगे, नए नए आइडियाज़ पे काम भी कर पाएंगे। क्योंकि इंडिया में क्या है कि लोगों को डर भी रहता है कि क्या उनका जो स्टार्टअप है ये काम होगा, सही काम तरीके से आएगा कि नहीं आएगा, उनका खर्चा कैसे चलेगा। तो अगर गवर्नमेंट सपोर्ट करती है तो हमें जो उनकी ये टेंशन है ये तो कम हो जाएगी और वो लोग सिर्फ और सिर्फ अपने आइडियाज़ पे काम कर पाएंगे और जो भी जो उनकी दिक्कतें हैं इन्हें भी दूर कर पाएंगे। ऑब्जेक्टिव क्या है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ऑब्जेक्टिव यही है कि हम लोग जो इंडिया के अंदर स्टार्टअप मूवमेंट है उसको बढ़िया तरीके से कर सकें, नए नए जो एंटरप्रेन्योर्स आ रहे हैं उन्हें अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ दे सकें, जो यहाँ पे आप कह सकते हैं यंग इनोवेटर्स हैं उनको मदद कर सकें कि वो किस तरीके से एक सोशल इम्पैक्टफुल आइडिया लेके आएँ और मार्केट रेडी बिजनेस सॉल्यूशन जो कि आप कह सकते हैं मार्केट में ज़रूरत है। जैसा कि अभी सॉलिड वेस्ट की बात आई तो ये ज़रूरत है अभी, गवर्नमेंट भी सपोर्ट करेगी, अच्छा आइडिया होगा तो गवर्नमेंट खुद चाहेगी कि वो भी इस पर काम आए। प्लास्टिक जैसी चीज़ हो गई, अगर इसका कोई अल्टरनेटिव आता है जो कि काफ़ी चीप होता है तो गवर्नमेंट खुद साथ देगी कि हाँ भाई आओ हम तुम्हारे साथ हैं, काम करो। ये भी अच्छी बात है। और ऑब्जेक्टिव इसका सही में यही है कि जो नए नए लोग हैं जो आना चाहते हैं इस फील्ड में वो आएँ और गवर्नमेंट का पूरा सपोर्ट है उनके पास। सिग्निफिकेंस क्या है, देखिए ये जो इनिशिएटिव है ये इस तरीके से आया कि जब यहाँ पे फ्रांस और ईयू मतलब कि यूरोपियन यूनियन जो है वो काफ़ी आप कह सकते हैं क्लोजली इंडिया के साथ काम करना चाहते थे और इस टाइम पे इंटरनेशनल स्टेज पे हमें यहाँ पे ग्लोबल ट्रीटी प्लास्टिक पॉल्यूशन जैसा टॉपिक मिला है और इसी के तहत यहाँ पे ये जो इनिशिएटिव है ये हमें सामने आता हुआ दिखाई देता है। और फ्रांस और ईयू जैसे आप कह सकते हैं बड़े-बड़े अगर फील्ड मतलब कि इनके यहाँ पे भी ये चीज़ें चलती आ रही हैं और ये हमारा साथ देंगे तो इससे बढ़िया बात क्या हो सकती है। अभी के टाइम पे ये सब बहुत सिग्निफिकेंट है। स्टार्टअप स्पेस जो है बहुत जल्दी जल्दी इवॉल्व हो रहा है। अभी तक बता दूं कि इंडिया में ही इंडिया में ही आपको बता रहा हूं मैं कि वर्ल्ड के लगभग 70 ज़्यादा यूनिकॉर्न्स आए हैं जिनकी वैल्यूएशन यूएसडी 1 बिलियन से ज़्यादा है। ओके, तो इस तरीके से इसका सिग्निफिकेंस हमें देखने को मिलता है। ओके दोस्तों, तो यही थी पूरी आज की वीडियो। आई होप कि आपको इससे काफ़ी मदद मिली होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.